बच्चों कैसे हैं आप बच्चों आज हम हिंदी ग्रामर करेंगे ठीक है हिंदी ग्रामर में आज हम करेंगे पार्ट दस पार्ट दस विलोम शब्द विलोम शब्द क्या होता है जिन शब्दों का विप्रित अर्थ निकलता है जो एक दूसरे का विप्रित अर्थ निकलता है उन्हें विलोम शब्द कहते हैं, जो शब्द आपस में विपरित अर्थ देते हैं, उन्हें विलोम शब्द कहते हैं, विपरित मिस उल्टा, उल्टा मतलब जैसे दिन का रात, सुख, दोख, तो इनका उल्टा अर्थ दे रहे हैं, तो विलोम शब्द का मतलब होता है विपरित, ठीक तो आज हम यह चप्टर पढ़ेंगे विलोम शब्द तो मैंने आपको बताते हैं विलोम शब्द किसे रहते हैं एक बार रेटन में प्रश्न एक विलोम शब्द किसे कहते हैं विलोम शब्द किसे कहते हैं विलोम शब्द किसे कहते हैं इसका उतर जो शब्द एक दूसरे का विप्री तर्थ रखते हैं उन्हें विलोम शब्द कहते हैं जो शब्द जो शब्द एक दूसरे का विप्रित आर्थ रखते हैं हैं उन्हें विलोम शब्द कहते हैं जो शब्द एक दूसरे का विप्रित अर्थ रखते हैं उन्हें विलोम शब्द कहते हैं जो अर्थ एक दूसरे का विप्रित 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 उल्टा अर्थ रखते हैं उन्हें विलोम शब्द कहते हैं आप उयसे company की विलोम शब्द क्या होते हैं आपसे नहीं विलोमशब्द आप आसानी से समझेंगे जो एक दूसरे का उल्टा अर्थ रखते हैं उन्हें विलोमशब्द कहते हैं ठीक है जैसे विलोमशब्द होते हैं ठंडा गरम दिन रात अमीर गरीब अंधिकार प्रकाश सवेरा साई आकाश पाताल आगे पीछे एक अनेक सोना जागना चतुर भोला पूरव पश्चिम हसना रोना हार जीत सबका एक दूसरे से उल्टा है हार जीत हार का उल्टा क्यों होता है जीत बाहर भीतर गुल दोश अधिक कम धर्म अधर्म उपर नीचे आय वे सुख दुख जै पराजै खट्टा बीथा आशा निराशा साकार निराकार जूट सच भाई बहन लाब हानी तो यह क्या आते हैं हमारे विलोम शब्द ठीक है अब जैसे एक एक एक्सरसाइज हम इसकी करेंगे रंगीन शब्दों के विलोम शब्दों का प्रियोग करके वाक्य पुने लिखिए तो आजी कुछ विलोम शब्द है इंगी विलोम शब्द लिखेंगे आप प्रश्न नमबर दो निमने लिखे तो निमने लिखे तो शब्दों के विलोम शब्द लिखेंगे निमने लिखेंगे शब्दों के विलोम शब्द लिखेंगे निम लिखेंगे शब्दों के विलोम शब्द लिखेंगे जैसे रात रात का विलोम शब्द क्या होगा दिन रात का विलोम शब्द क्या होगा दिन अब हैं आकाश आकाश का विलोम शब्द आकाश पताल सुक सुक का विलोंचाब्दुक्या होगा दुक सुक का विलोंचाब्दुक्या होगा दुक पिरह मित्र मित्र का विलोंचाब्दुक्या होगा दुक साकार साकार का विलोंचाब्दुक्या निराकार सत्य असत्य आय आय का वे आय का विलोंचाब्द होगा वे गुन अब गुन गुन का विलोंचाब्द होगा अब गुन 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 का विलोंचाब्द अब गुन भी होता है और गुन का विलोंचाब्द दोश भी होता है गुन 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 का विलोंचाब्द गुन गुन दोश थीक है सुख, दुख, मित्र, शत्रू, साकार, निराकार, सत्य, असत्य, आय, वे, गुन, दोश, ठीक है? तो ये विलोम शबल थे, आपको ये दोनों प्रश्न अपनी कॉपी में भी करने हैं, और अपनी बुक में भी करने हैं, ठीक है? आप इससे पहले सबसे पहले तो आप इन्हें पढ़ेगे, इस चेप्टर को पढ़ेंगे, समझेंगे, उसके बाद ये प्रश्न नमर बॉन और तो आप अपनी बुक में और नोट बुक दोनों में कंप्लीट करेंगे, सुन्दर संदर आइटी में, और उसके नेक्स्ट एक्ससाइज है, वो हम लाक्ष्ट लाक्चर में कंप्लीट करेंगे, थैंक्यू वो हम लाक्ष्टि क बाद कि सबतार में को सबते हैं